ऐसे ही का तमाम ये तंबो दीवार है, कैसा ही रंगो रूप है पैसा ही माल है।
नमस्कार, मैं हूँ शुभम शंखधर, आप देख रहे हैं Money9. स्वागत है आपका हफ्ते के पहले Money Central में। मेरे साथ Money9 के एडिटर Anshuman Tiwari जी जुड़ गए हैं। सर, बहुत स्वागत है आपका। क्या है हफ्ते के पहले Money Central की पहली बड़ी खबर?
शुभम, Money Central में आपका भी स्वागत है और सारे दर्शकों का Money9 के इस विशेष शो Money Central में स्वागत है। आ, पिछले सप्ताह हमारे पास रिजर्व बैंक की वार्षिक रिपोर्ट आई थी। साल का सबसे महत्वपूर्ण दस्तावेज होता है जो बहुत सारी चीज़ें हमें ऐसी बताता है जो सामान्य रूप से हमारी ज़िंदगी को प्रभावित करती हैं पर हमें पता नहीं होती। आज हम आपको बताएंगे खास तौर पर कि रिजर्व बैंक ने क्या बताया है देश की अर्थव्यवस्था के बारे में, अपनी अर्थव्यवस्था के बारे में, यानी रिजर्व बैंक ने अपनी अर्थव्यवस्था के बारे में और बैंकों के बारे में, जिनका सीधा असर हमारी और आपकी ज़िंदगी पर पड़ने वाला है। और इसके अलावा भी कई ज़रूरी खबरें हैं जिसमें एक खबर बिजली की आती हुई महंगाई को लेकर भी है।
बिजली की महंगाई के अलावा और कौन सी बड़ी खबरें हैं हमारे आज के Money Central में, उसको जानने के लिए आप देखिए हमारे शो का ऑन द शो। तो आज शुरुआत होगी चीन और अमेरिका से कि चीन को पछाड़कर अमेरिका बना भारत का सबसे बड़ा ट्रेड पार्टनर। लो आ गई बिजली की महंगाई, अगला मुद्दा होगा। RBI क्यों खरीद रहा सोना, ये अंशुमान जी से जानेंगे। अर्थव्यवस्था में फिर लौटे नकली नोट, Aadhaar पर सरकार की कभी हां कभी ना, और एयरलाइंस कंपनियों के लिए कैसे बढ़ रही है चुनौती। एयरलाइंस कंपनियों पर Money9 की एक स्पेशल रिपोर्ट होगी और जो आपको ये बताएगी कि कोरोना के काले बादल अभी छटे भी नहीं थे, नए टर्बुलेंस एयरलाइंस कंपनियों की राह में आ गए। लेकिन शुरुआत चीन से, अमेरिका से। अमेरिका भारत का सबसे बड़ा ट्रेड पार्टनर बढ़ गया, बन गया चीन को पछाड़कर। आ, सरकार की ओर से जो आ, आंकड़े जारी किए गए हैं उनमें पता चला कि वित्त वर्ष 2021-22 के दौरान भारत और अमेरिका के बीच कुल 119 अरब डॉलर से ज़्यादा का व्यापार हुआ, जो 2020-21 के मुकाबले 48% ज़्यादा था। अमेरिका के साथ भारत का ट्रेड जो है सरप्लस में, यानी कि आयात कम है, निर्यात हम ज़्यादा कर रहे हैं। कुल 119.42 अरब डॉलर के व्यापार में भारत से अमेरिका को 76 अरब डॉलर का निर्यात हुआ और 51 अरब डॉलर का करीब आयात हुआ। चीन लेकिन भले ही ट्रेड पार्टनर के तौर पर दूसरे नंबर पर खिसक गया हो, लेकिन ट्रेड सरप्लस के मामले में चीन का पलड़ा भारी है। 2021 में चीन से भी व्यापार करीब 34% बढ़कर 115.42 अरब डॉलर रहा है। ट्रेड डेफिसिट की स्थिति कैसी है, आप इसको ऐसे समझिए कि 115 अरब डॉलर के कुल व्यापार में 94 अरब डॉलर का हम आयात कर रहे हैं, सिर्फ 21 अरब डॉलर का हम चीन को निर्यात कर रहे हैं। सर, क्या बताता है ये स्ट्रक्चर कारोबारी संबंधों के मामले में चीन से अमेरिका से, और क्या इसमें महत्वपूर्ण ऐसी चीज है जो ध्यान रखनी चाहिए?
ये आंकड़ा काफ़ी महत्वपूर्ण है और इस, हम इसी से अपने Money Central की शुरुआत इसलिए कर रहे हैं क्योंकि अभी तक भारत के व्यापार रिश्तों के संदर्भ में में चीन सबसे ऊपर रहा था और भारत और चीन के व्यापार रिश्ते भारत का सबसे बड़ा व्यापार भागीदार था और अमेरिका अब इस बात पहले नंबर पर है। इसे हम भीतर उतरकर अमेरिका और और चीन की जो भारत के व्यापार के संदर्भ में तुलना उसे करीब से देखें तो कई सारे बेहद दिलचस्प नए trend दिखाई पड़ते हैं, जिन्हें आप बहुत आसानी से टोक्यो में हाल में हुई क्वाड की बैठक में और इंडो पैसिफिक इनिशिएटिव के संदर्भ में भी पढ़ सकते हैं। और इस तरह से भारत और अमेरिका के व्यापार संबंधों के लिए एक ये बहुत अच्छी खबर है कि कि चीन को पीछे छोड़कर अमेरिका भारत का का सबसे बड़ा व्यापार भागीदार बन गया। अमेरिका के साथ किस चीज़ का कारोबार बढ़ा ये जानना बहुत दिलचस्प है और उस पर हम आगे आते हैं, लेकिन हम पहले चीन के साथ आंकड़े को समझ लें। चीन के साथ आंकड़े में सबसे चिंताजनक बात है वो भारत और चीन का व्यापार घाटा है।
व्यापार घटा है।
भारत चीन को कम निर्यात करता है और चीन से ज़्यादा आयात करता है और ये आंकड़ा जो ट्रेड गैप जो 2020-21 में आ, में करीब करीब बहत्तर दशमलव इक्यानवे बिलियन डॉलर था, जो इससे पहले चौवालीस बिलियन डॉलर के आसपास था। यानी पिछले एक डेढ़ साल के दौरान भारत का चीन से रिकॉर्ड निर्यात हुआ है। 115 बिलियन डॉलर का डॉलर का टोटल ट्रेड है जिसमें चीन से बड़ा निर्यात हुआ है और भारत अभी भी चीन पर निर्भर है। पर चीन की पर हम चीन से भारत के व्यापार पर हम पहले भी चर्चाएँ करते रहे। आज हम अमेरिका से व्यापार को देखते हैं क्योंकि अमेरिका को को भारत का निर्यात ज़्यादा है और आयात कम है, यानी ट्रेड का जो बैलेंस है वो भारत के पक्ष में है। इसके दो तीन अलग अलग व्याख्याएँ हैं। पहला सबसे महत्वपूर्ण चीज़ तो हम ये देखें कि भारत और चीन के बीच कारोबार किसका सबसे ज़्यादा, और आपको आश्चर्य होगा कि ये पूरा का पूरा व्यापार का ढांचा क्रूड पर निर्भर है, कच्चे तेल पर निर्भर है।
ओके,
अमेरिका से भारत का जो टॉप इंपोर्ट है पिछले एक साल के दौरान वो क्रूड है, कच्चा तेल है। हमें याद होगा कि पिछले दो साल में भारत ने अमेरिका से और दुनिया के अन्य देशों से क्रूड के कच्चे तेल के इंपोर्ट को डाइवर्सिफाई किया था ताकि ओपेक देशों पर निर्भरता कम की जा सके। Money Central के एक एपिसोड में हमने इस पर चर्चा भी की थी।
चर्चा भी की थी,
करीब तेरह दशमलव तीन बिलियन डॉलर का क्रूड इंपोर्ट भारत ने, कच्चे तेल का इंपोर्ट अमेरिका से किया। काफ़ी दूर है अमेरिका से क्रूड का इंपोर्ट करना, लेकिन भारत ने अमेरिका से क्रूड इंपोर्ट किया और अमेरिका भी हाल में ही ताज़ा ताज़ा क्रूड एक्सपोर्टर भी बना है। दो तीन साल पहले अमेरिका ने अपने यहाँ क्रूड में, कच्चे तेल में आत्मनिर्भरता स्वीकार करने के बाद उसका निर्यात शुरू किया है।
बना है।
और इसके बदले भारत का जो पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स एक्सपोर्ट है वो 6.9 बिलियन डॉलर है।
ओके,
यानी भारत वहां से कच्चा तेल मंगा रहा है और भारत की रिफाइनरीज उसको रिफाइन करके प्रोडक्ट्स में बदलकर, प्रोडक्ट्स पेट्रोल डीजल भी हो सकते हैं, वो पेट्रोल नैप्था बिटुमिन या बाकी चीज़ें हो सकती हैं, ये भारत की तरफ से बड़ा निर्यात है। और इसके अलावा जब आप दूसरा बड़ा इंपोर्ट देखें जो भारत में आ रहा है वो 4.78 बिलियन डॉलर का गोल्ड का इंपोर्ट है।
ओके,
यानी अमेरिका भारत को बड़े बड़े मात्रा में सोने का निर्यात कर रहा है। इसके बदले फिर भारत की तरफ से पुराना वही पारंपरिक निर्यात आ जाता है, प्रेशियस सेमी प्रेशियस स्टोन्स का, ज्वेलरी का निर्यात आ जाता है। इसके बाद फिर आ, पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स का आयात भी है अमेरिका से और स्टोन्स का आयात है जिन्हें हम पॉलिश करके वापस भेजते हैं। इस पूरी व्यवस्था में भारत और अमेरिका के बढ़ते हुए व्यापार रिश्तों में क्रूड की भूमिका सबसे महत्वपूर्ण दिखाई देती, कच्चे तेल की और पेट्रोलियम इंडस्ट्री की। यानी भारत और अमेरिका के व्यापार रिश्ते जिसमें अमेरिका चीन को पीछे छोड़कर आगे बढ़ा है, उसमें कच्चे तेल की रिश्तेदारी काफ़ी महत्वपूर्ण दिखाई देती है, पहली चीज़। दूसरी चीज़ ये कि अमेरिका के पक्ष, भारत के पक्ष में व्यापार घाटा होना या व्यापार का संतुलन होना भारत के लिए तो अच्छी खबर है, लेकिन अमेरिका के लिए दबाव की बात है और अमेरिका शायद आने वाले समय में भारत पर दबाव बनाएगा कि वो अपना बाजार अमेरिकी निर्यातों के लिए और खोले ताकि भारत के क्या व्यापार का जो संतुलन है वो पूरी तरह भारत के पक्ष में न रहे।
खोल ना रहे, बिल्कुल। अगली खबर बिजली संकट से जुड़ी। देश में बिजली संकट कितना गहरा हो चुका है इसका अंदाजा आप पावर सेक्टर से जुड़ी दो ताजा खबरों से लगा सकते हैं। पहली खबर कोयला आयात से जुड़ी है। रिपोर्ट की माने तो सरकार ने कोयला कंपनी कोल इंडिया को पत्र लिखकर कोयला आयात करने के लिए कहा है ताकि कोल इंडिया आयातित कोयले को ब्लेंडिंग के लिए पावर प्लांट तक पहुंचाए। अगर कोल इंडिया कोयला आयात करती है तो शायद कई वर्षों में ऐसा पहली बार होगा जब कोल इंडिया, जो दुनिया की बड़ी कंपनियों में गिनी जाती है, वो खुद कोयला आयात करेगी। दूसरी खबर बिजली की दरों से जुड़ी है। बिजली कीमतों को तय करने वाले पैनल ने, जो सरकार ने एक पैनल बनाया, उसने आयातित कोयले से चलने वाले पावर प्लांट्स को बिजली की दरों में 20 पैसे प्रति यूनिट तक की बढ़ोतरी की अनुमति दे दी है। इनमें टाटा मुंद्रा, जीएसडब्ल्यू रत्नागिरी समेत कुल छह पावर प्लांट ऐसे हैं जिन्हें ये अनुमति मिली है। हालाँकि पावर प्लांट्स बिजली की दरों में इससे ज़्यादा बढ़ोतरी चाहते थे, वो अभी नहीं मिली है, उतनी संभव नहीं है क्योंकि बिजली की महंगाई एक साथ बढ़ जाएगी। इन सभी पावर प्लांट्स में जिनको ये मंजूरी मिली है, अनुमति मिली, उनमें 9 गीगावाट से अधिक की उत्पादन क्षमता है। सर, दो बड़ी खबरें हैं, दोनों पर आपकी टिप्पणी। पहली, सरकार कोल इंडिया से कोल का इंपोर्ट अब क्यों करा रही है?
ये भारत के लिए बहुत आश्चर्य की बात है और जिस पर हम लगातार चर्चा करते रहे Money Central में कि भारत के लिए ये अजीब सा आ, सा असहज करने वाला क्षण है कि दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा कोयला उत्पादक, दुनिया का सबसे बड़ा पांचवा भंडार रखने वाला देश, उसमें दुनिया की सबसे बड़ी कोयला कंपनियों में से एक अपना अपने देश से उत्पादन नहीं कर पा रही है और उसे ही अब कोल के इंपोर्ट की जिम्मेदारी दी जा रही है क्योंकि बिजली घरों के पास कोयला नहीं है। ऐसा इसलिए हो रहा है शुभम कि हम पिछले दो तीन हफ्ते से लगातार Money Central में अपने दर्शकों को हर छोटे छोटे घटनाक्रम को बता रहे हैं। अंततः ऐसा लगता है कि देश के बिजली घरों ने या बिजली कंपनियों ने कोयला आयात से हाथ खड़े कर दिए हैं। उनका कहना है कि हमारे बस का नहीं है कि हम दुनिया के बाजार में कोयला आयात कर सकें, क्योंकि बिजली घरों के पास न तो कोयला आयात की क्षमता है, न कोयला आयात की विशेषज्ञता है, न अंतर्राष्ट्रीय बाजार में सौदे करने की क्षमता है। और इसलिए उन्होंने जब इस परिस्थिति से हाथ खड़े कर दिए हैं, कोल इंपोर्ट इतनी कोशिशों के बाद पिछले दो महीनों में मार्च से लेकर अप्रैल से इसकी बात शुरू हुई थी, हम मई के अंत में आकर खड़े हो गए हैं। अभी तक लगातार कोल इम्पो, इम्पोर्ट्स की इम्पोर्ट के प्रयास नहीं सफल हुए हैं, तो अंततः कोल इंडिया से कहा गया है कि आप वही कोयले का आयात करें जो भारत में कोयले की प्रोड्यूसर है, यानी जो इसे ऐसे समझ लें कि जो भारत में सबसे ज़्यादा कोयले का रिजर्व रखती है उसी को कोयले कोयले का आयात करना पड़ेगा और वो आयात करके कंपनियों को, जेनकोस को या पावर कंपनीज को उसे को डिस्ट्रीब्यूट किया जाए।
अब आपको
ये फैसला किया गया और ये भारत के ऊर्जा सुरक्षा में बड़ी दरार, बड़ी चिंता की तरफ इशारा करता है कि भारत पेट्रोलियम डीजल के तो आयात के लिए निर्भर है, अब हम कोयला जो कि हमारे पास पर्याप्त प्रचुर मात्रा में था जिसका हम निर्यात करना चाहते थे, हम उसके लिए आयात पर निर्भर होने जा रहे हैं।
सर, दूसरी खबर बिजली की कीमतें बढ़ाने की अनुमति से जुड़ी है, क्या माना जाए? ये तो अभी शुरुआत है,
शुरुआत है क्योंकि आ, ये भी मुद्दा लगातार Money Central के जो नियमित दर्शक उन्हें पता होगा कि ये बहस खींचतान केंद्र सरकार और आ, बिजली कंपनियों के बीच लंबे समय से चल रही है कि अगर आप उनसे कह रहे हैं कि आप कोयले का आयात करिए तो कोयले आ, उसके बदले उनको कीमत बढ़ाने की आ, की इजाज़त दी जाए।
मंजूरी दीजिए,
और पिछले सप्ताह आपको याद होगा कि हमने संकेत दिया था उस खबर के साथ जब एनटीपीसी ने सरकार से कहा था कि वो इम्पोर्टेड कोल के कारण बिजली दरों में बढ़ोतरी करने जा रही और उसी समय स्पष्ट हो गया था, आ, उस एपिसोड में हमने ये संकेत दिया था कि अब सरकार को ये इजाज़त बाकी कंपनियों को भी देनी पड़ेगी, प्राइवेट प्रोड्यूसर्स को भी देनी पड़ेगी।
बढ़ोतरी देनी पड़ेगी,
और ऐसा ही हुआ, जो सेंट्रल इलेक्ट्रिसिटी रेगुलेटरी अथॉरिटी और उसकी कमेटी है उसने छः दशमलव पाँच रुपये पर यूनिट की जगह अब छः दशमलव दो दो रुपये पर यूनिट यानी छः दशमलव बाईस रुपये पर यूनिट की कीमत तय करने की छूट नौ पावर प्लांट्स को दे दी। इसमें टाटा मुंद्रा है, इसमें एस आर सलाया है, इसमें जे एस डब्ल्यू रत्नागिरी है, मीनाक्षी है, कोस्टल और I T P C L है। ऐसे प्रमुख जो मेगा पावर प्लांट हैं, जो इंडिपेंडेंट पावर प्रोड्यूसर्स हैं, वो अपनी कीमतें बढ़ाकर उसे पास थ्रू करेंगे, यानी जिन राज्यों को वो बिजली बेच रहे हैं या जिन राज्यों के साथ उनकी बिजली दरों में बढ़ोतरी का समझौता है वहां बिजली की कीमतें बढ़ेंगी। अब वो आपके और हमारे बिल में लगकर आएंगी या उस बिजली की बढ़ोतरी को डिस्कॉम बर्दाश्त करके फिर ब्लीड होगी और उसके बाद उसकी बकायदारी चुकाए चुकाएगी, ये अलग बात है, लेकिन बढ़ोतरी की बात शुरू हो गई, यानी बिजली की महंगाई आधिकारिक रूप से आ गई है। दूसरा एक और पहलू यह है कि जब आ, प्राइवेट पावर प्रोड्यूसर्स और एनटीपीसी अपनी कीमतें बढ़ाएंगे तो जो बाकी जन राज्यों के बिजली घर हैं जिनके पास जिन्हें कोयला आयात करने के लिए कहा गया उन्हें भी अपनी कीमतें बढ़ाने की बात होगी।
वो भी बढ़ाएंगे, उन्हें
तो इस तरह से जिसे हम लगातार पिछले दो तीन एक महीने से शुभम कहते चले आ रहे हैं कि बिजली कटेगी भी और बिजली महंगी भी होगी, वो दोनों चीज़ें स्पष्ट साबित हो गई हैं कि बिजली की कमी तो है ही, अब बिजली की महंगाई आपके सर के दरवाजे पर खड़ी है।
सामने आ गई,
उस महंगाई को राज्य सरकारें अपने सर पर लें, आप तक पास ऑन करें या ना करें ये अलग बात है, पर बिजली प्रोड्यूसर्स महंगे कोयले की कीमत महंगी बिजली के तौर पर बिजली वितरण कंपनियों तक ज़रूर पहुंचाएंगे।
<clears throat> ज़रूर पहुंचेगी। और ये दोनों ही खबरें Money Central आपको पिछले दो ढाई महीने से, जब से गर्मियाँ शुरू हुई, ये संकट शुरू हुआ, तब से लगातार आपको बता रहा है और हर छोटी बड़ी खबर आप तक पहुंचा रहा है। अगली खबर RBI की वार्षिक रिपोर्ट से जुड़ी। भारतीय रिजर्व बैंक ने वित्त वर्ष 2021-22 के लिए अपनी वार्षिक रिपोर्ट पिछले हफ्ते जारी की। ये रिपोर्ट कई मामलों में अहम है, कई बड़ी-बड़ी बातें कहती है। अब हम इस रिपोर्ट की क्या बड़ी बातें हैं वो जानते हैं और हर एक बड़ी बात पर अंशुमान जी की टिप्पणी लेते चलते हैं। तो रिपोर्ट में सबसे पहले बात कंटिजेंसी फंड की। रिपोर्ट में बताया गया कि रिजर्व बैंक ने कंटिजेंसी फंड के आवंटन को छह गुना बढ़ा दिया है। 2021-22 के दौरान रिजर्व बैंक ने कंटिजेंसी फंड में एक दशमलव एक चार लाख करोड़ रुपए ज़्यादा आवंटित किए हैं। इस फंड में ज़्यादा योगदान का असर ये हुआ या ज़्यादा आवंटन कह लीजिए उसका असर ये हुआ कि रिजर्व बैंक ने इस साल सरकार को डिविडेंड 10 साल में सबसे कम दिया है, क्योंकि पैसा वहां बढ़ा दिया। सर, क्यों की गई? ये तो आपात फंड है, ऐसा कौन सा दिक्कत आने वाली है? क्यों RBI ने कंटिजेंसी फंड को बढ़ाया?
ये चर्चा लगातार और इसे समझना हमारे लिए ज़रूरी है। कंटिजेंसी फंड का जो आंकड़ा हमारे सामने RBI की एनुअल रिपोर्ट खुली है उसमें दिखता है करीब 2021-22 में चार सौ तिरपन परसेंट की बढ़ोतरी हुई है पिछले साल की तुलना में आपातकालीन कोष के तौर पर। रिजर्व बैंक का कंटिजेंसी फंड काफ़ी चर्चा में रहा पहले भी। उस दौरान भी जब सरकार ने रिजर्व बैंक से ज़्यादा लाभांश लेने का दबाव बनाया था और देश में एक लंबी चर्चा चली थी कि RBI को क्या ज़रूरत है कंटिजेंसी फंड बनाने की, RBI को, को किस खतरे का डर है जिसके कारण वो फंड बनाता है, पर रिजर्व बैंक का एक जो पार्लियामेंट से पास हुआ था उसके तहत एक कंटिजेंसी फंड बनाने की जरूरत है।
बिल्कुल
और वो फंड इसलिए बनाया जाता है कि मान लीजिए अचानक मुद्रा में बड़ा अवमूल्यन हो जाए, अचानक वित्तीय सिस्टम में कोई बड़ी क्राइसिस आ जाए, तो रिजर्व बैंक के पास एक सर्टेन अमाउंट रहना चाहिए, जो क्योंकि वो बैंकर है देश का, वो देश का भी बैंकर है, सरकार का भी बैंकर है, तो उसके पास एक रिजर्व फंड होना चाहिए। और एक कंटिजेंसी फंड सेंट्रल बैंक्स के पास होने की होने की व्यवस्था पूरी दुनिया के सेंट्रल बैंक्स के पास है।
पूरी दुनिया
तो इसका इसका मुख्य उद्देश्य ये था। लेकिन इसे उस समय इस पर क्वेश्चन उठाए गए थे जब केंद्र सरकार ज़्यादा लाभांश चाहती थी। इस साल RBI ने लाभांश कम किया, तीस हजार करोड़ का लाभांश दिया, उसमें कमी आई। कंटिजेंसी फंड में पैसा बढ़ाने की दो बड़ी महत्वपूर्ण वजह हैं। एक महत्वपूर्ण वजह यह है कि जो कंटिजेंसी फंड है, RBI की एनुअल रिपोर्ट ये बताती है कि जो कंटिजेंसी फंड का बैलेंस है वो दो दशमलव पचासी लाख करोड़ से बढ़कर तीन दशमलव ग्यारह लाख करोड़ रुपए हो गया है। RBI ने इसमें बढ़ोतरी दो वजह से की है। जो भारत का विदेशी मुद्रा भंडार है शुभम, उसका निवेश भारत सरकार, भारत का रिजर्व बैंक US की सिक्योरिटीज में करता है, क्योंकि डॉलर सिक्योरिटीज में उसका निवेश किया जाता। और इसे आ, ये जो कंटिजेंसी फंड के के प्रोविजन से जुड़ा हुआ ये प्रावधान है, इसे investment revaluation account foreign securities कहते हैं, IRAFS। यानी भारत के का रिजर्व बैंक अपने विदेशी मुद्रा भंडार का, का जो निवेश सिक्योरिटीज में करता है उसका वैल्यूएशन हर साल बार बार होता है। और उसमें चूंकि वो मार्क टू मार्केट है, यानी बाजार में गिरावट के आधार पर उनकी कीमतों में बढ़ोतरी होती है और गिरावट होती है, और उसका असर हमें कंटिजेंसी फंड पर दिखाई देता है। तो RBI ने अपनी रिपोर्ट में बताया है कि उसका जो IRAFS है, यानी जो इन्वेस्टमेंट रिवैल्यूएशन अकाउंट है फॉरेन एसेट्स का, उसमें करीब करीब आठ हज़ार करोड़ रुपए की कमी आई है, यानी जो यील्ड कम हुई है उसका नुकसान हुआ और उस नुकसान की वजह से RBI को कंटिजेंसी फंड में पैसा ज़्यादा बढ़ाना पड़ा है और इसीलिए केंद्र सरकार को इस बार लाभांश कम मिला है और केंद्र सरकार को लाभांश के लिए बाकी बैंकों पर दबाव बनाना पड़ा, जिस पर हमने पिछले सप्ताह विस्तार से चर्चा की थी।
बढ़ाना पड़ा है।
RBI का अभी डेबिट बैलेंस इस अकाउंट में जो विदेशी मुद्रा भंडार का पैसा उसमें जाता है, उसका जो डेबिट बैलेंस है वो करीब चौरानवे हज़ार दो सौ उनचास करोड़ रुपए है, जो RBI की एनुअल रिपोर्ट में बताती है।
बिल्कुल। एनुअल रिपोर्ट की दूसरी बड़ी बात यह है कि RBI गोल्ड खरीद रहा है, जी हाँ, सोना खरीद रहा है। रिजर्व बैंक की रिपोर्ट में यह भी कहा गया है कि 2021-22 के दौरान रिजर्व बैंक ने सोने की खरीद बढ़ाई है। साल भर के दौरान RBI ने करीब पैंसठ टन सोना खरीदा है। रिजर्व बैंक का अब जो कुल होल्डिंग है वो 760 टन के करीब हो गई है, जिसमें से चार सौ तिरपन टन सोना विदेशों में बैंकों में रखा हुआ है, जबकि दो सौ पचानवे टन सोना करीब भारत का देश में ही रखा हुआ है। सर, ये RBI सोना क्यों खरीद रहा है?
शुभम, RBI पिछले तीन चार सालों में दुनिया में रशियन सेंट्रल बैंक के बाद सोना खरीदने वाला सबसे बड़ा सेंट्रल बैंक हो गया। अगर आप आंकड़े देखें 2018-19 की खरीद और लगातार बढ़ रही है खरीद। 2018-19 में रिजर्व बैंक की खरीद करीब सत्तावन टन के आसपास की थी, 19-20 में 36 टन था, कम हुआ था, लेकिन 20-21 में 40 था और 20 और अब, अब आ, हमारे पास पैंसठ टन के टन के आसपास का जो आंकड़ा आया है। इससे दो तीन बड़े संकेत मिल रहे हैं। एक तो विदेशी मुद्रा भंडारों में जिस तरीके का बदलाव हो रहा है, अंतर्राष्ट्रीय बाजार में सैंक्शंस आने के बाद दुनिया भर के विदेश के आ, सेंट्रल बैंक्स ने अपने विदेशी मुद्रा भंडारों का पुनर्गठन शुरू किया है, उसके कारण रिजर्व बैंक ने भी अपने विदेशी मुद्रा भंडार की रिस्क डाइवर्सिफाई की और 760 टन का सोना एक बड़ा रिजर्व है भारत के पास, जो किसी भी परिस्थिति में रुपए में उतार चढ़ाव की स्थिति में या विदेशी मुद्रा भंडार पर दबाव की स्थिति में भारत को मदद देगा। दूसरा महत्वपूर्ण पहलू ये कि दुनिया भर के जो सेंट्रल बैंक्स हैं, जब वे सोने की खरीद करते हैं या सोने के के लिए आगे आते हैं, तो उससे इस पीली धातु की के वैल्यूएशन पर और रिस्क में हेज करने की जो चर्चाएँ और जो संभावनाएँ उस पर मोहर लगती है। तो रिजर्व बैंक की खरीद ये भी बताती है कि रिजर्व बैंक भी भी अपने विदेशी मुद्रा भंडार को मजबूत करने के लिए सोने पर भी पर उतना ही भरोसा करता है जितना भरोसा भारत के बाकी लोग अपने अपने आप को इन्फ्लेशन से या किसी चीज़ों से हेज करने में करते हैं।
करते हैं,
लेकिन रिजर्व बैंक सोना खरीद रहा है और रिजर्व बैंक लगातार सोना खरीद रहा खरीद रहा है, ये आ, ये महत्वपूर्ण है और ये एक RBI की रिपोर्ट इस, इस बारे में में रिजर्व बैंक के, की पूरे विस्तार से जानकारी देती है।
देती है। और बिल्कुल भारत भी अब उन टॉप टेन देशों में शामिल हो गया है जो रिजर्व में सबसे ज़्यादा सोना रखते हैं।
एक चीज़ और यहाँ देख लें कि रिजर्व बैंक का जो गोल्ड होल्डिंग्स हैं वो पिछले एक साल में वैल्यू में 30 परसेंट बढ़ी हुई हैं, क्योंकि अंतर्राष्ट्रीय बाजार में जो सोने की कीमतें बढ़ी हैं, तो अगर आप उसकी कीमत माने टन के हिसाब से न माने उसके के पैरेलल देखें शुभम तो तीन दशमलव बाईस लाख करोड़ रुपए का गोल्ड रिजर्व बैंक के पास होल्डिंग्स में वैल्यू टर्म्स में है है जो आ, जो आ, तीन जो टोटल वैल्यू RBI RBI के पास है और है इस समय उपलब्ध है।
बढ़ी हुई है सोने की कीमतें। उपलब्ध है। सर, अगली बात जो रिपोर्ट ने बोली है वो एनबीएफसीज पर बोली है। एनबीएफसीज पर हमने विस्तार से चर्चा भी की, इकोनॉमिकम में लोगों को बताया। RBI की रिपोर्ट ये कहती है कि एनबीएफसी की जो बैलेंस शीट लगातार बढ़ रही है और उनकी एसेट क्वालिटी है वो लगातार खराब हो रही है। ये एक चिंता की बात है, वित्तीय बाजारों के लिए चिंता की बात है और एनबीएफसी के लिए नियम सख्त किए जाएं इसकी वकालत भी की है। एनबीएफसी के लिए चुनौती ज़्यादा बड़ी होने वाली है क्या?
हाँ, और रिजर्व बैंक लगातार कर भी रहा है। रिजर्व बैंक, जैसा हमने इस पर चर्चा की थी, रिजर्व बैंक ने उस बात को फिर से आ, से एक बार स्थापित किया है कि भारत के बैंकों की तुलना में कोविड के लॉकडाउन और एनपीए के बाद भारत के जो शैडो बैंक्स हैं, एनबीएफसीज हैं, वो ज़्यादा फ्रेजाइल हैं, ज़्यादा कमज़ोर हैं, ज़्यादा नाजुक स्थिति में हैं। और इसके लिए आ, हमने इकोनॉमिकम में विस्तार से चर्चा की थी कि उनकी समस्याएं ये हैं कि वो बैंकों से पैसा लेते थे और उसे आगे देते थे, वो उन लेंडर्स, उन बारोअर्स को देते थे जिनकी क्रेडिट रेटिंग या रैंकिंग अच्छी नहीं है, इसलिए एनबीएफसीज में एनपीएस की चुनौती काफ़ी बढ़ी है। और यही वजह थी कि 2018 में जब आईएलएफएस का डिबेकल हुआ था, जब आईएलएफएस खत्म हुई थी, उसके बाद से रिजर्व बैंक ने शेडो बैंकिंग को लेकर पूरे नियमों में में तब्दीली कर दी थी और वो पूरा पूरी प्रक्रिया अब इस किनारे आ गई है जहां आमतौर पर भारत के की जो शेडो बैंक है वो नॉर्मल बैंक्स के जैसे ही ना माने जाएंगे और उन पर उस तरीके की सख्ती की जा रही है। इसे आप भारत की शेडो बैंकिंग के उस पुराने युग का समापन भी मान सकते हैं, क्योंकि अब शेडो बैंक वैसे ही काम करेंगे जैसे बैंक करते हैं और इसलिए जो सुविधाएं शेडो बैंक के जरिए उन जरिए कर्ज के तौर पर या कर्ज की लागत कम करने के तौर पर मिलती थी उसमें कमी होगी। पर रिजर्व बैंक इस रिपोर्ट में बहुत कैटेगरिकली ये मान रहा है कि भारत की शेडो बैंकिंग खतरे में है और चुनौती में, और इस पर इस पर रिस्क का का साया काफ़ी बड़ा है और इसलिए केंद्रीय बैंक इस मामले में कोई और जोखिम लेने को तैयार नहीं है।
बिल्कुल, और अगर एनबीएफसी पर आप पूरी विस्तार से जानकारी चाहते हैं, इनका कब उदय हुआ था, इनके सबसे अच्छे दिन कौन से थे, किन लोगों को फ़ायदा हुआ था और इनका सूर्य अब अस्त क्यों हो रहा है और अस्त होने के बाद किन लोगों को सबसे ज़्यादा दिक्कत होगी, ये पूरी जानकारी आपको इकोनॉमिकम के एक एपिसोड में जाने कहाँ गए वो दिन में मिल जाएगी।
एक चीज़ और इसमें कि रिजर्व बैंक ने पहली बार, मतलब ये बात कोविड के लॉकडाउन का असर है शुभम, कि रिजर्व बैंक ने पहली बार अपनी रिपोर्ट में ये कहा है कि शेडो बैंक्स भारत की आर्थिक स्थिरता के लिए खतरा है, इकोनॉमिक स्टेबिलिटी, ये बड़ा स्टेटमेंट है।
हाँ,
और इस स्टेटमेंट में आप ये मानिए कि भारत का रेगुलेटर कहीं ना कहीं इस बात को स्वीकार कर रहा है कि उसने शेडो बैंकिंग से जुड़े हुए रिस्क को अंडर एस्टिमेट किया था 2016, 17, 18 में, जब ये बैंक तैयार हो रहे थे और जब बैंकों से इनको पैसा दिलवाकर इनसे कर्ज दिलवाया जा रहा था, तो वो एक किस्म का का स्वीकार भी है रिजर्व बैंक की इस रिपोर्ट में कि नहीं, कुछ चीज़ें चीज़ें ऐसी थी जो जो शेडो बैंक के बारे में रेगुलेटरी लेवल पर नहीं हो पाई। अच्छा, ये वही शेडो बैंक हैं जिन्हें जिन्हें तीन साल पहले तक भारत की अर्थव्यवस्था में नए कर्ज की क्रांति का, डिसरप्शन का रीढ़ माना जाता था और कहा जाता था।
बिल्कुल।
एक दौर ऐसा था शुभम जब भारत के पूरे क्रेडिट मार्केट में शेडो बैंक्स का हिस्सा हिस्सा बढ़ गया था और जो हमारे मेन कमर्शियल बैंक्स थे उनका हिस्सा कम हो गया था।
बढ़ गया था।
तो अब ये पूरा अप्रोच भारत के एनबीएफसी के बारे में बदला हुआ है, जो ये बात RBI की रिपोर्ट बताती है।
बिल्कुल। RBI की रिपोर्ट एक और बात कहती है। रिपोर्ट में यह भी कहा गया है कि अर्थव्यवस्था में नकली नोटों का प्रसार बढ़ा है। रिपोर्ट में बताया गया है कि पाँच सौ रुपए के नकली नोट का प्रसार 102 फीसद तक बढ़ा है। सर, नकली नोट कैसे वापस लौट आए, ये कितनी बड़ी चुनौती है? क्योंकि नोटबंदी की अगर एक सफलता ये मानी जा रही थी तो यही मानी जा रही थी कि नकली नोट कम से कम बाहर हो गए।
चर्चा के लिए महत्वपूर्ण है, लेकिन नकली नोट कभी पूरी तरह बंद नहीं होते। पूरी दुनिया की अर्थव्यवस्थाओं में काउंटरफीट्स को रोकने के प्रयास लगातार किए जाते हैं। तो ये RBI ने ईमानदारी से स्वीकार किया है कि नोटबंदी का जो भी असर था वो असर एक दो साल रहा और उसके बाद अर्थव्यवस्था में वापस काउंटरफीट्स की संख्या बढ़ गई है। और काउंटरफीट्स से लड़ाई दुनिया के केंद्रीय बैंकों की बड़ी बड़ी नियमित रेगुलर लड़ाई है, क्योंकि अब ये वही लड़ाई है कि जो काउंटरफीट करने वाला है वो हमेशा रेगुलेटर और और, और करेंसी पब्लिशर से एक कदम आगे रहता है।
नियमित
पिछले नोट खत्म हो गए थे तो उनके डिजाइन्स खत्म हो गए थे, अब नए नोट आए, उनके डिजाइन्स फिर काउंटरफीट होकर सामने आने लगे। तो ये स्थायी समस्या है। आ, इसे नोटबंदी से उतना कनेक्ट करने से ज़्यादा महत्वपूर्ण बात यह है कि रिजर्व बैंक अपने काउंटरफीट नेटवर्क को कितना मजबूत कर पा रहा है, कितना ठीक कर पा रहा है, इसे जान पा रहा पा रहा है, ये बड़ी चीज़ है। लेकिन हाँ, काउंटरफीट्स का बढ़ना बढ़ना फिर इस बात की चिंता की बात है कि RBI को अपने नोटों की सिक्योरिटी में बहुत तेजी से बदलाव करने होंगे। और काउंटरफीट से लड़ाई का यही एक स्थापित सूत्र है पूरी दुनिया में।
करना
नोटबंदी उसका कोई रास्ता नहीं था, नोटबंदी से आप काउंटरफीट्स नहीं रोक सकते। तो, तो ऐसा लगता था जैसे कि आप एक बहुत छोटे से शिकार के लिए बहुत बड़ी तोप चला रहे थे। काउंटरफीट खत्म करना उसका मतलब नहीं था। काउंटरफीट के लिए पूरी दुनिया में स्ट्रेटजी है, बैंक्स अपनी डिजाइन बदलते हैं, प्रिंटिंग टेक्नोलॉजीज बदलते हैं, नोटों के तौर तरीके बदलते हैं, जिससे कि लोगों को और लोगों को एजुकेट करते हैं, जिससे कि वो फर्क कर सकें कि उनके हाथ में नकली नोट है या असली नोट।
या असली नोट है, बिल्कुल। चलिए अब अगली खबर की तरफ आगे बढ़ते हैं। एसबीआई ने एक रिसर्च रिपोर्ट जारी करके जिसमें जारी की है जिसमें राज्यों को पेट्रोल डीजल पर वैट कम करने की सलाह दी है। रिपोर्ट के मुताबिक केंद्र के एक्साइज बढ़ाने से राज्यों की आय में भी इजाफा होता है। पिछली बार जब केंद्र ने ड्यूटी बढ़ाई थी तो उससे राज्यों को उनचास हजार दो सौ उनतीस करोड़ रुपए की आमदनी हुई थी वैट के जरिए, जबकि हालिया कटौती में राज्य की वैट आय पंद्रह हजार इक्कीस करोड़ रुपए घटी है। इसका मतलब राज्यों के पास अभी भी चौंतीस हजार दो सौ आठ करोड़ रुपए की राशि ऐसी मौजूद है जिसे वैट कम करके महंगाई काबू करने में इस्तेमाल किया जा सकता है। सबसे ज़्यादा कमाई जिन राज्यों को हुई थी उसमें महाराष्ट्र नंबर वन पे है, नंबर दो पे गुजरात है और नंबर तीन पर तेलंगाना है। सर, अगर कर सकते हैं राज्य कटौती, RBI की एसबीआई की रिपोर्ट बता रही है कितना पैसा है, तो क्यों नहीं कर रहे हैं, फिर क्या वजह क्या है?
चौंतीस हजार करोड़ का क्वेश्चन है करीब, क्योंकि एडवलरम ड्यूटीज हैं, कीमत के आधार पर ड्यूटी लगती है, तो जब एक्साइज बढ़ता है तो राज्यों का वैट भी बढ़ता है, जब एक्साइज घटता है और कीमत घटती है तो राज्यों का वैट भी घटता है। महाराष्ट्र ने इसमें कटौती की भी है। चौंतीस हजार करोड़ रुपए के आसपास आसपास का जो क्वेश्चन है, मुझे लगता है दो तीन चीजें देखने की जरूरत है। हालांकि राज्य सरकार की बैल, की बैलेंस शीट अगले साल स्पष्ट हो पाएगी जब उन्हें कोविड का कंपेंसेशन मिलना बंद होगा, उसके बाद ये स्पष्ट होगा। लेकिन राज्यों के सामने दो तीन बड़े दबाव दिख रहे हैं। एक बड़ा दबाव तो ये दिख रहा है कि उन्हें अर्थव्यवस्था को मंदी से उबारने के लिए अपने स्तर पर बड़े निवेश करने हैं। दूसरी चीज़ ये कि कई राज्यों में चुनाव हुए हैं और उन्होंने बहुत तरीके की लोकलुभावन घोषणाएं की हैं जिनके फिनांसिंग का चैलेंज है। ब्याज दरों में भविष्य में महंगाई है और महंगी ब्याज दरें हैं, इसलिए उनके लिए कर्ज की भी चुनौती है। और तीसरी सबसे बड़ी चीज़ है कि वो अपने रेवेन्यू की स्ट्रीम को लेकर, भविष्य में आने वाले रेवेन्यू को लेकर आश्वस्त नहीं है।
नहीं,
ये आर्थिक कारण है जो कारण शायद अलग-अलग राज्यों को अलग-अलग तरह से, से आ, आ, इस फैसले को ना लागू करने के लिए बाध्य कर रहे हैं। पर इसके पीछे एक और महत्वपूर्ण बात है, हमने अभी तक, पिछली बार भी हमने चर्चा की थी, हमने अभी तक कभी ऐसा नहीं देखा कि पूरे देश में एक साथ एक्साइज ड्यूटी कम होने के बाद पेट्रोल डीजल की कीमतों में कमी आई हो।
कमी आई है।
राज्य अपनी अपनी गणित, अपने अपने खजानों के और अपने अपने राजस्व के का हिसाब लगाने के बाद ही इस फैसले को लेते हैं। लेकिन हाँ, तकनीकी तौर पर अगर आप देखें तो राज्यों को इस कटौती से पंद्रह हज़ार करोड़ रुपए का लॉस हुआ है, चौंतीस हज़ार करोड़ रुपए का फायदा है, जिसे की बचत है, जिसे वो पास ऑन कर सकते हैं और महंगाई घटाने में कम में कुछ कंट्रीब्यूशन जरूर कर सकते हैं।
चलिए अगली खबर, यूआईडीएआई ने आधार कार्ड की फोटोकॉपी किसी संस्था के साथ शेयर नहीं करने की अपनी एडवाइजरी वापस ले ली है। दरअसल 27 मई को यूआईडीएआई और इलेक्ट्रॉनिक एवं सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय की ओर से एडवाइजरी जारी करके लोगों से ये कहा गया कि हर किसी संगठन को अपने आधार की फोटोकॉपी नहीं दे, क्योंकि इसका गलत इस्तेमाल हो सकता है। इसके बजाय मास्क्ड आधार कार्ड का उपयोग किया जा सकता है, जिसमें आधार के लास्ट के चार डिजिट ही दिखाई देते हैं। अब सरकार ने इस एडवाइजरी को ये सफाई देकर वापस ले लिया है कि इसके गलत अर्थ निकाले जाने की संभावना थी, इसलिए इसे तत्काल प्रभाव से वापस लिया जा सकता है। सर ये क्या गफलत है, कभी हाँ कभी ना
आधार में फिर बड़ी गफलत हुई और ये गफलत आ, कहा जा रहा है कि आधार अधिकरण जो UIDAI है उसकी आ, आ, उसके एक रीजनल ऑफिस से आई हुई प्रेस रिलीज के आधार पर की गई थी। सरकार ने मिस इंटरप्रिटेशन हुआ ही, क्योंकि आप हर जगह आधार की फोटोकॉपी लेकर ही जाते हैं। होटल आपसे पहला काम करता है, चेक इन से पहले आधार की फोटोकॉपी ले लेता है, तो पूरे देश भर में आधार की फोटोकॉपी चारों तरफ फैली हुई है।
मांगता है।
सरकार का एक हाथ दूसरे हाथ से हाथ के बारे में नहीं जानता और इसलिए ये गफलत हुई और फिर अचानक दो दिन के भीतर सरकार को वो सारी चीज़ वापस लेनी पड़ी। इसमें इस पूरे आ, मामले से दो चीजें निकलकर सामने आती हैं शुभम। एक चीज ये कि परोक्ष रूप से पूरा सरकार का तंत्र ये स्वीकार कर रहा है कि आधार का आधार असुरक्षित है और आधार के आ, के फोटोकॉपीज का, आधार के स्कैन्स का दुरुपयोग हो रहा है। और यहाँ से सरकार को स्पष्ट रूप से देश के सामने ये चीज़ लानी चाहिए कि ऐसे कितने मामले पकड़े गए, दुरुपयोग के कौन से तरीके हैं, क्यों ऐसे आधार जारी किए जाते हैं।
तरीके हैं।
जो आधार रिसिपिएंट एजेंसियां हैं, प्राइवेट एजेंसियां जिन्हें हर चीज़ के लिए आधार चाहिए, वो कैसे इसे रोक सकती हैं, क्योंकि ये दुरुपयोग उनके जरिए हो रहा है। आप जो अपनी फोटोकॉपी किसी वेंडर को दे रहे हैं, चाहे वो होटल में हो या कहीं और हो, ये लीक तो वहाँ से हो रहा है क्योंकि कोई आदमी स्वयं व्यक्ति अपना आधार दुरुपयोग करने के लिए नहीं देगा। दूसरी चीज़ ये कि हमने Money Central में सीएजी की एक रिपोर्ट पर विस्तार से चर्चा की थी, जिसमें सीएजी ने आधार के बायोमेट्रिक सिस्टम में, आधार की सुरक्षा में, आधार के री ऑथेंटिकेशन में कई सारी बड़ी खामियां पाई थी। सरकार ने उस संदर्भ में अभी तक कोई ऐसी स्पष्ट रणनीति नहीं बनाई। अब आधार जबकि भारत में पहचान का एक बुनियादी आधार हो चुका है, तो सरकार को इसकी सुरक्षा को लेकर, इसकी डेटा प्रोटेक्शन को लेकर कम से कम उन शक संदेहों को दूर करना चाहिए, चाहिए जिन पर जो लगातार लोगों को कंफ्यूज करते हैं। और हम लगातार नकली आधार, आधार के इस्तेमाल के, आधार को मास्क करके के दूसरे की फोटो लगाकर इस्तेमाल करने के इस तरीके के बहुत सारे मामले देख, देखते हैं। तो ये घटना जो कि एक मिस किया सरकार के दो विभागों ने, वो ये बताती है कि खतरा कहीं ज़्यादा बड़ा है और उसे कवर अप करने की कोशिश की गई इस रिलीज को वापस लेकर, लेकिन उससे काम नहीं चलने वाला है। लोगों की आइडेंटिटी सिक्योरिटी को लेकर आ, कुछ ठोस और बड़े निर्णायक कदम सरकार को उठाने ही पड़ेंगे।
बिल्कुल, आधार की सुरक्षा को लेकर सरकार को कुछ ना कुछ ठोस पुख्ता कदम उठाने की ज़रूरत है। चलिए अब चलिए एविएशन कंपनियों के सफ़र पर और देखिए कि उनकी राह में कोरोना के बाद भी कितने टर्बुलेंस हैं। Money9 की ये स्पेशल रिपोर्ट।
एयरलाइंस कंपनियों पर से कोरोना के काले बादल अभी छटे भी नहीं थे कि इस सेक्टर को नई चुनौतियों ने घेर लिया। एविएशन टरबाइन फ्यूल यानी एटीएफ के भाव बीते एक साल में दोगुने हो गए। कमजोर होते रुपए ने ये उलझन और बढ़ा दी। कंपनियों की परिचालन लागत में 40 से 45 फीसद हिस्सा ईंधन का होता है। कोविड की मार से इस क्षेत्र को कुल बीस हजार करोड़ रुपए का घाटा हुआ। दोनों प्रमुख एयरलाइंस स्पाइस जेट और इंडिगो की बैलेंस शीट घाटे से लाल है। घाटे के अलावा कंपनियों पर पहले से कर्ज का बोझ है। देश की सबसे बड़ी एयरलाइन इंडिगो पर तीन हजार आठ सौ सत्तानवे करोड़ रुपए का कर्ज है। घाटे और कर्ज में दबी कंपनियों को चढ़ती ब्याज दरों में नया कर्ज महंगा मिलेगा। साथ ही छोटी कंपनियों के लिए इस माहौल में नई वर्किंग कैपिटल जुटाने का संकट है। एक राहत देने वाली बात यह जरूरी है कि जनवरी 2022 के बाद से यात्रियों की संख्या में लगातार इजाफा हो रहा है, लेकिन महंगे ईंधन के कारण एयरलाइंस अपनी पूरी क्षमता से नहीं उड़ पा रही हैं। यानी ग्राहक हैं भी तो एयरलाइंस उन्हें लेकर उड़ने में सक्षम नहीं है।
यात्रियों की संख्या में बढ़ोतरी से सरकार की उड़ान स्कीम का भी योगदान है। बीते पाँच साल में घरेलू यात्रियों की संख्या में तेजी से बढ़ोतरी हुई है। 2017 से पहले जीरो के मुकाबले आज दिल्ली से 24 डोमेस्टिक रूट्स ऑपरेट कर रहे हैं। कंपटीशन इस सेक्टर में एक नई चुनौती बनकर उभर रहा है। अपने नए अवतार में जेट एयरवेज के जुलाई सितंबर तिमाही के दौरान कामकाज शुरू करने की योजना है। इसके अलावा अकासा एयर भी जुलाई 2022 में अपनी पहली उड़ान भरने की तैयारी कर रही है। नई कंपनियों के इस क्षेत्र में आने से सेक्टर में कंपटीशन बढ़ेगा, ग्राहकों के लिए विकल्प बढ़ेंगे, जिससे कंपनियों पर टिकट की कीमतों में कटौती करने का दबाव होगा। यानी उबलते क्रूड, कमजोर रुपए और महंगे कर्ज के बीच नया कंपटीशन इस क्षेत्र की मुश्किलें और बढ़ा सकता है। Money9 के लिए संदीप ग्रोवर।
सर, कोविड में सबसे ज़्यादा प्रभावित होने वाले क्षेत्रों में अगर कोई था तो एविएशन था, टॉप पर था टूरिज्म एविएशन। लेकिन कोविड के बाद और सब जगह तो कुछ कुछ रफ्तार आई, यहाँ तो नई चुनौतियां फिर खड़ी हो गई। ये इस, इस सेक्टर में एकदम दबाव क्यों दिखने?
एविएशन सेक्टर के लिए चीज़ें ठीक नहीं हो रही हैं शुभम। चुनौती ये है कि आ, दो साल तो खराब थे, पूरी दुनिया की एविएशन कंपनियों के लिए खराब थे। एविएशन सेक्टर की लागत को प्रभावित करने वाली जो दो जो सबसे बड़ी चीज़ है वो एविएशन टरबाइन फ्यूल है, और वो भारत में विमान सेवाओं की लागत का 45 से 50 फीसदी हिस्सा लेता है। जब कच्चे तेल की कीमत सौ एक सौ दस डॉलर पर बैरल से ऊपर है तो पूरी दुनिया की एविएशन कंपनियों की बैलेंस शीट पर दबाव है कि उन, क्योंकि उनके लिए एटीएफ की कीमतें बढ़ी हुई हैं। भारत में ये दबाव कहीं और ज़्यादा गहरा है और इसलिए आप देखिए एविएशन कंपनियों के नतीजे देखिए, उनके रिजल्ट्स देखिए, उनके लिए दबाव गहरा इसलिए क्योंकि भारत का एविएशन बाजार अभी उभरना शुरू हुआ था, धीमे धीमे एक एस्पायरिंग क्लास एयर सर्विसेज में जाने लगा था, ट्रैवल करने लगा था। नो फ्रिल एयरलाइंस ने भारत में एक बड़ा बाजार तैयार किया था। अब कंपनियों की दुविधा यह है कि अगर एटीएफ के प्राइस के कारण वो कीमतों में बढ़ोतरी करती हैं तो पहले भी आय टूटी हुई है, लोगों के ट्रैवल कम है, उनके लिए विमान में यात्रा करना और उसकी लागत लागत बढ़ेगी और एक सीमा से अधिक आप उसकी लागत नहीं बढ़ा सकते क्योंकि जो पूरा फंडामेंटल भारत के एविएशन सेक्टर का वो सस्ती विमान सेवा का है, है महंगी विमान सेवा का नहीं। दूसरी चीज़ ये कि एविएशन कंपनियों को जो अपने ऑपरेशनल लॉसेज हैं, ऑपरेशनल लॉसेज को पूरा करने के लिए जो सस्ता कर्ज मिलने की संभावना थी वो भी खत्म हो गई। दो वजह से, एक तो उनकी बैलेंस शीट पर प्रेशर है, उनकी प्रमुख लागत बढ़ी हुई है तो बैंक सबसे पहले ये देखता है कि कि उनका जो मेन फ्यूल है उसकी महंगाई, और दूसरी बाजार में ब्याज दरें बढ़ी हुई हैं। और ये सब हो रहा था, इस बीच में हमने देखा कि भारत में दो नई एयरलाइंस लाने की बात शुरू हो गई। जेट एयरवेज आने की तैयारी कर रही है और अकासा एयरलाइंस भी आने की बात की तैयारी कर रही है। ऐसी स्थिति में रिस्क ये है कि अगर एविएशन कंपनियां अपनी टिकटों को सस्ता नहीं रख पाई, जो सबसे बड़ा रिस्क है, एविएशन कंपनी अगर अपनी टिकटों को सस्ता नहीं रख पाई तो जो एविएशन का विस्तार है, यानी नए रूट्स तक जाना और फ्लाइट्स बढ़ाना, ये तो सिमट ही जाएगा क्योंकि नई नई उड़ानें नहीं आ पाएंगी, नए शहर मैप पर नहीं आ पाएंगे और उड़ानों की संख्या घटेगी।
सिमट जाएगा।
और दूसरी चीज़ है कि एक बाजार का विस्तार, ऐसे लोग जो विमान सेवा के इस्तेमाल के इच्छुक थे या ट्रैवल करना चाहते थे, खासतौर से जो बिजनेस ट्रैवल था, उसको, उसके लिए उसको वो भी हतोत्साहित होगा और उसका पूरा असर बाजार के, एविएशन बाजार के विस्तार पर पड़ेगा। और यही वो दुविधा है जो आपको इंडिगो के नतीजों में या, या प्रमुख एविएशन कंपनियों के नतीजों में दिखाई देती है।
दिखाई देती है। तो ये थी हमारी आज की पेशकश। सर बहुत शुक्रिया आपका शो में जुड़ने के लिए। आप लोगों का भी बहुत बहुत शुक्रिया Money9 के साथ बने रहने के लिए। कल फिर होगी आपसे शाम को सात बजे मुलाकात। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। नमस्कार।
ही का तमाम ये कंगो दीवार है, कैसा ही रंगो रूप है, पैसा ही माल है।